नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों आज हम सीखेंगे कि wedding album है जो वो मैनुअली हम कैसे बना सकते हैं, उसका पोर्ट्रेट वगैरह कैसे लगा सकते हैं, तो उसके बारे में हम सीखेंगे। बैकग्राउंड वगैरह हम wedding album के कैसे बनाएंगे, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ हम कंट्रोल एन से एक साइज़ बनाएंगे और 250 मैंने इसकी रेजोल्यूशन रख ली है। ये देखिए दोस्तों, इंचेज में आपको साइज़ रखना है और 250 आप जो है रेजोल्यूशन रखनी है, जो भी आपकी शीट का साइज़ है वो रख लेना। विंडो में जाके और न्यू ग्रिड पे क्लिक कीजिए और यहाँ बीच में एक लाइन लगा दीजिए, ठीक है दोस्तों, ताकि हमारा कोई प्रिंट बीच में ना आए। अब हम दोस्तों सिंपल यहाँ से क्लिक करके अपने स्विचेज को ओपन करेंगे और यहाँ जो रेड बटन है उस पर क्लिक करके हम यहाँ आल्ट और बैक स्पेस से इसको बना देंगे, बैकग्राउंड को यानी रेड कर देंगे, ठीक है। अब हम रेड पे बैकग्राउंड बनाएंगे। अब आप एक ओवरले खोलिए, अपनी फ़ोटोज़ को ओपन कर लीजिए या आप ब्लर की हुई ओवरले होती है जो वो रखिए थोड़ा सा। ये देखिए जैसे ये है, ये आपको आसानी से बैकग्राउंड नेट पे मिल जाएगी, ओवरले की बैकग्राउंड अगर आप सर्च करेंगे तो, ठीक है। दोनों में से आप कोई भी बैकग्राउंड खोल सकते हैं। ये जैसे मैं ये बैकग्राउंड ओपन कर लेता हूँ एक, इसको खींच के इसमें Photoshop में ले आता हूँ, ठीक है। इसको थोड़ा सा और ब्लर कर लेता हूँ मैं, और ब्लर, ओके। तो अब दोस्तों सिंपल इसका साइज पहले बना लीजिए 36, 12 और 250। कंट्रोल ए कंट्रोल एक्स करके इसको नो कर दीजिए और इस पर कंट्रोल we से पेस्ट कर दीजिए, ठीक है दोस्तों। इतना काम होने के बाद दोस्तों आपको सिंपल यहाँ जाके और इसको ओवरले पे करके देख लीजिए, इसको अलग-अलग तरीके से आप करके देख लीजिए कहाँ ये सेटिंग बैठता है। जैसे ये अच्छा लग रहा है मुझे तो इस पर आप इसको रख दीजिए, ठीक है। इसको बंद कर देता हूँ मैं, इसको थोड़ा सा मैं ब्लर और कर लेता हूँ, ठीक है। और इसको थोड़ा सा मैं ये फीका कर देता हूँ, 1 2 3, या इसकी ओपेसिटी ये देखिए यहाँ से कम कर दीजिए आप बस नॉर्मली, ताकि पीछे वाला बैकग्राउंड भी हमारा दिखता रहे थोड़ा बहुत। ओके दोस्तों, विंडो में लेयर्स में जाके मैंने ओपेसिटी इसकी कम की थी, ये देखिए, ठीक है। ओके, इतना कम होने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि अपना यहाँ से टैब से मैं टूल को ले आता हूँ और टैब से हटा देता हूँ, क्योंकि ये परेशान करता है कई बार मुझे डिजाइनिंग में, तो इसको हटा दिया था मैंने। ये देखिए, चाहे तो आप इस टूल को यूज में लेके बैकग्राउंड बना सकते हैं। इसको आप सेलेक्ट कीजिए और यहाँ से दोस्तों न्यू लेयर बना लीजिए, ठीक है। इसका शॉर्टकट है जो कंट्रोल शिफ्ट एन के द्वारा भी आप बना सकते हैं इसको, ठीक है दोस्तों। तो इसको मैं थोड़ा सा इधर कर देता हूँ, ओके। इसको एक बार क्लोज कर दीजिए और न्यू लेयर पे आप इसको यहाँ ऐसे बना दीजिए एक डब्बी, ठीक है। अब अब आपको क्या करना है, सिंपल आल्ट और बैक स्पेस दबाना है। आल्ट और बैक स्पेस दबाएंगे तो दोस्तों इसका कलर ये हो जाएगा, ठीक है। ये हमें कंट्रोल you से इसको मैं ब्लैक एंड वाइट कर देता हूँ, ब्लैक कर देता हूँ इस डब्बी को, ताकि हमें अच्छे तरीके से दिख जाए। ओके दोस्तों, इतना काम होने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि अब इस डब्बी को हम ऊपर लेके जाएंगे, शिफ्ट और आल्ट के द्वारा इसको हम ऊपर खींच के ले जाएंगे। आप चाहें तो दोस्तों और भी डब्बी बना सकते हैं, चाहे गोल बना सकते हैं या इस तरीके से मैंने आपको सिखाई थी वो डब्बी भी बना के लगा सकते हैं। कंट्रोल आई से वाइट कर देता हूँ ताकि ये अच्छे तरीके से आपको दिख पाए। ओके दोस्तों, अब हम बैकग्राउंड को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ सिंपल एक लाइन बना देंगे, ठीक है, एम टूल की सहायता से, और कंट्रोल जे कर देंगे। कंट्रोल जे करने के बाद दोस्तों ये कॉपी हो जाती है लेयर की, ये देखिए। और इसको हम यहाँ से एक इसकी कॉपी पहले और कर लीजिए, इसको छोटा कर देते हैं कंट्रोल टी से, और इसको एक कॉपी और कर लेते हैं, ठीक है। और इन दोनों लेयर्स को जोड़ दीजिए, कंट्रोल ई दबाएंगे तो ये दोनों लेयर्स मर्ज हो जाएगी। और इसमें थोड़ा सा आप इरेजर मार दीजिए, इरेजर टूल सेलेक्ट कीजिए और यहाँ ओपेसिटी 100 करके, और यहाँ ब्रश है जो आप रखिए स्मूथनेस वाला, 17 नंबर ब्रश सेलेक्ट कर लीजिए और इसको टैब से बड़ा, सॉरी ब्रैकेट से बड़ा करके और दोनों जगह आप इसको यूज कीजिए, ठीक है। इसको मैं आल्ट और शिफ्ट की सहायता से नीचे ले आया। ये देखिए दोस्तों, ये हमारी बन चुकी है। और अब आप क्या कीजिए दोस्तों, फिर से इसको सेलेक्ट कीजिए और न्यू लेयर बनाइए, यहाँ से न्यू लेयर, ओके। शिफ्ट दबाकर आपको इस पे ऐसे माउस को ट्रैक करना है। शिफ्ट दबाने से होता है दोस्तों ये है कि ये चोर्स बनती है बिल्कुल डब्बी। अगर शिफ्ट नहीं दबाते हैं तो ये ऐसे बन जाती है, ठीक है। हमें चोर्स डब्बी चाहिए बिल्कुल स्क्वायर में, तो इसको हम ऐसे शिफ्ट दबाकर इसको बना लेंगे, ओके। अब सिंपल आप फिर से यहाँ ब्लैक कर लीजिए या वाइट कर लीजिए, ब्लैक कर लेता हूँ, और आल्ट और बैक स्पेस दबाइए, ठीक है। इसको आप यहाँ से 45 डिग्री पर रोटेट कर दीजिए। यहाँ आप सीधा भी माइनस पैंतालीस पे कर सकते हैं, माइनस पैंतालीस करेंगे तो ये ऑटोमेटिक रोटेट हो जाएगी, ठीक है। एंटर दबाएंगे तो ये हट जाएगा।
ओके, अब हम इस पर थोड़ा सा बॉर्डर लगाएंगे एडिट में जाके, और स्टॉक है जो, और यहाँ मैं वाइट इंक्रीज़ करूँगा। आप चाहें तो कोई भी कलर यहाँ से चूज़ कर सकते हैं, मैं, मैंने वाइट किया है। और 8 का मैं इसको इन साइड के अंदर मैं बॉर्डर लगा देता हूँ। ठीक है, इसको ऊपर ले जाइए आप थोड़ा सा और थोड़ा सा इसको बड़ा कर दीजिए। ओके, अब मैं इसके सिंपल यहाँ इसको कॉपी करके और कंट्रोल ब्रैकेट से इसको मैं पीछे ले जाता हूँ इस लेयर को, और जो पीछे वाली ये लेयर है इसको सिलेक्ट करके मैं कंट्रोल you से इसको वाइट कर देता हूँ। ठीक है, कंट्रोल you हुई, हुई रिसर्चन होता है, इससे मैंने इसको वाइट कर दिया। ओके दोस्तों, इतना काम हो गया दोस्तों। अब आप इन दोनों लेयर्स को जोड़ दीजिए, ठीक है, और कंट्रोल ई कर दीजिए। ये देखिए दोनों लेयर्स हमारी जुड़ चुकी है। अब आप सिंपल इसको ऊपर ले जाइए और यहाँ एक इसकी कॉपी और कर लेता हूँ मैं। ठीक है दोस्तों, और इसको मैं थोड़ा सा इससे स्मॉल कर देता हूँ। एक इसकी, इसकी कॉपी ही मैं यहाँ ले जाता हूँ। इसको मैं थोड़ा सा, इसको थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ। डाउन एरो से दोस्तों आप इसको ऊपर कर सकते हैं। थोड़ी सी इसको बड़ी कर देता हूँ, ठीक है, और इसको भी मैं थोड़ा सा इधर ले आता हूँ। इतना कम होने के बाद दोस्तों आपको एक इसकी कॉपी और, और कर लीजिए आप। ये देखिए इसकी कॉपी एक और कर देता हूँ और यहाँ स्मॉल करके मैं इसको यूज़ करता हूँ। ओके दोस्तों, तो अब देखिए अब हम इस पर फ़ोटोज़ लगाएंगे पहले। तो इसको मैं यहाँ लेके आया और सिंपल एम टूल से इसको सेलेक्ट कीजिए और फैदर दीजिए इसको, बहुत ही ज़्यादा देना है फैदर इसको 200 का, क्योंकि हमें वहाँ मिक्स करनी है। कंट्रोल एक्स कीजिए और इसको नो करके मैं इसको यहाँ पेस्ट कर दूँगा। ठीक है, ये देखिए दोस्तों यहाँ मिक्स हो चुकी है ये। और इसको अरेज टूल से आप इसको और भी मिक्स कर दीजिए। यहाँ से दोस्तों चाहें तो आप इसकी जो फ़ोटो की ओपेसिटी है वो कैसे भी सेटिंग कर सकते हैं जो आपको अच्छी लगे। जैसे ये देखिए, ये देखिए, ये अगर अच्छी लग रही है तो आप ऐसे रख सकते हैं फ़ोटो को। ओके, ठीक है दोस्तों, ये आ गई फ़ोटो हमारी। इन डब्बीज़ को आप अपने हिसाब से अगर फ़ोटो सही नहीं आ रही है तो बड़ा छोटा कर सकते हैं। अब हम एक फ़ोटो और लेके आएंगे। ये फ़ोटो आपको देखना है कि कौन सी फ़ोटो एडजस्टमेंट आ रही है, तो आपको वो फ़ोटो लेके आनी है। मैं ये फ़ोटो लेके आता हूँ और इसको हम यहाँ से कॉपी करके और इसको भी हम फैदर ज़्यादा देके और नो करके यहाँ पेस्ट करेंगे। ओके दोस्तों, इसको रेजर टूल से आप यहाँ ब्रश स्मूथनेस वाला लेके और यहाँ इसको इंक्रीज़ कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, ये अगर ऊपर आ रही डब्बी तो इसको थोड़ा सा आप सेटिंग कर सकते हैं। और अब आप क्या कीजिए दोस्तों, सिंपल इसको हम इफेक्ट देंगे एक इमेज एडजस्ट और इस पे जाना है, वेरिएशन पे जाना है आपको। ठीक है, और आपने सिंपल इसको यहाँ क्लिक करके और यहाँ सर्चन पे क्लिक करके और इसको यहाँ क्लिक कर देना है। ठीक है, और ओके कर देना है। ये देखिए हमारी फ़ोटो थोड़ी सी लाइट हो चुकी है। अब हम इसको ब्लैक एंड वाइट करेंगे। ब्लैक एंड वाइट दोस्तों यहाँ ग्रेडियंट मैप से करेंगे हम, यहाँ ब्लैक और यहाँ वाइट रख के इमेज एडजस्ट और ग्रेडियंट मैप जी, ठीक है, आई ए जी इसका शॉर्टकट है, और ओके कर दीजिए। ठीक है, थोड़ा सा फोटो को लाइट कर दीजिए कंट्रोल एम से। ओके दोस्तों, अब हम थोड़ी सी इसमें कैनन मिक्सर के द्वारा इसको येलो टोन दे देते हैं थोड़ी सी। ये देखिए ब्लू करके और इसको थोड़ी सी मैंने कर दी येलो। ओके, आप चाहें तो यहाँ से जो हमारे स्विचेज हैं वहाँ से कलर सेलेक्ट करके कोई भी इसके इफेक्ट भी दे सकते हैं। जैसे न्यू लेयर बनाइए पहले यहाँ से, और ब्रश के द्वारा हम इसको यहाँ हंड्रेड करके और ब्रश लगा देंगे यहाँ। ठीक है, यहाँ पहले स्मूथनेस वाला ब्रश सेलेक्ट कीजिए और यहाँ लगा दीजिए अब ऐसे करके। ठीक है, और इसको स्क्रीन कर दीजिए, आप करके देख लीजिए, स्क्रीन कर दीजिए या और कुछ करके देख लीजिए जिसमें अच्छा लगे आपको वो आप रख लीजिए। ये देखिए ये कलर भी इसके सर्चन वाला कलर भी अच्छा लग रहा है, और इसको आप इसकी ओपेसिटी है जो कम या ज़्यादा कर सकते हैं यहाँ से। ओके दोस्तों, तो ये इफ़ेक्ट अच्छा लग रहा है, आप मिक्स अच्छी तरीके से कर सकते हैं। ये देखिए रेजर टूल सेलेक्ट किया और इसको मिक्स आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। ओके, अब ये जगह बची है और ये जगह बची है, तो इसमें आप थोड़े से एनिमेशन का यूज कीजिए। जो हमारे ये देखिए फूल पत्ती होते हैं थोड़े से, आजकल जो रेडीमेड अच्छे चलते हैं फूल पत्ती, उसका प्रयोग कीजिए। ये देखिए इस तरीके से ये आपको नेट से आप डाउनलोड करेंगे तो आसानी से आपको ये मिल जाएंगे। इसको मैं ओपन कर लेता हूँ और कंट्रोल ए कंट्रोल एक्स और इसको क्लोज कर देता हूँ कंट्रोल डब्ल्यू से, और यहाँ कंट्रोल मैंने वी किया। ठीक है दोस्तों, बिल्कुल मैं आपको साधारण भाषा में बता रहा हूँ ताकि आपके अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। इसको भी आप करके देख लीजिए ताकि बैकग्राउंड में अच्छा लगे। ये ओवरले करेंगे तो ये सही हो जाएगा लगभग। ओवरले कर लीजिए, या ये आपने और भी फिक्का करना है तो और करके देख लीजिए कोई। वैसे ओवरले पर अच्छा दिखता है, या स्क्रीन पे कर लीजिए आप। ये देखिए ओवरले मैंने इसको कर लिया और इसको मैंने सिंपल कॉपी करके इधर भी ले आता हूँ। ओके दोस्तों, अब हम यहाँ कोई वर्डिंग लिख देते हैं। फिर से मैंने कंट्रोल ओ से ओपन किया और इसमें मेरी वर्डिंग्स पड़ी है। ओके, तो इसको मैं सिंपल मूविंग टूल से इधर ले आता हूँ। आप जैसे भी कट करके भी लेके आ सकते हैं और मूविंग टूल के द्वारा भी लेके आ सकते हैं। ठीक है, ये हमारी वर्डिंग दिख नहीं रही है तो इसमें इसको सिंपल सेलेक्ट करके और इसको मैं ऐसे वाइट कर देता हूँ यहाँ से। ठीक है, इसको भी मैं सेलेक्ट करके और कंट्रोल बैक स्पेस दबाऊंगा तो ये वाइट हो जाएगी। ओके, इतना काम हो चुका है दोस्तों। और अब आप सिंपल यहाँ अपनी कोई भी फ़ोटो लगा सकते हैं ये दो डब्बी में। ठीक है, चलिए मैं पहले यहाँ लगा देता हूँ। फंक्शन की यहाँ कोई भी फ़ोटो लगा दीजिए आप। और सिंपल मैं सबसे पहले यहाँ कुछ आप चाहें तो गहने वगैरह दिखा सकते हैं या फ़ोटो दिखा सकते हैं। जैसे ये फ़ोटो ले आइए आप, इसको यहाँ पेस्ट कीजिए कंट्रोल we से, कंट्रोल शिफ्ट we दबाकर मैंने पेस्ट किया था ताकि पेस्ट इनटू हो जाए। ठीक है, और इसको भी सिलेक्ट कीजिए, कंट्रोल शिफ्ट we कीजिए और यहाँ आप चाहें तो इसकी आइज़ वगैरह या कोई ये दिखा दीजिए। ठीक है, इस तरीके से। और यहाँ दोस्तों आप इसका सॉरी कंट्रोल शिफ्ट टी के द्वारा आप फ़ोटो को बड़ी छोटी कीजिए। ये देखिए यहाँ दिखा दीजिए और यहाँ सिंपल आप कुछ भी आइज़ में आइज़ यहाँ शो करा सकते हैं अपनी। ठीक है दोस्तों, अब चाहें तो आप इनको थोड़ा सा इसमें कलर का इफेक्ट दे सकते हैं। जैसे कि मैं इसको सेलेक्ट करूँगा और कंट्रोल जे से इसको कॉपी कर लूँगा और इसको एक बार ब्लैक कर दूँगा सभी को। ठीक है, कॉपी कर रखी है मैंने दोस्तों, ये देखिए मूविंग टूल से आपको इधर करके दिखा देता हूँ। ठीक है, इमेज एडजस्ट और ग्रेडियंट मैप से मैं इसको मल्टी कलर दे देता हूँ और यहाँ से मैंने इसको कोई भी कलर का आप इफेक्ट दे सकते हैं। मैंने इसको यहाँ से ऐसे कर दिया, ओके ओके कर देता हूँ। और यहाँ आप जाके और स्क्रीन करेंगे तो ये देखिए इस पे आपके कलर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार इसको भी आप कोई भी कलर दे सकते हैं। जैसे मैं इसको येलो करना चाहता हूँ, इमेज एडजस्ट और कैनन मिक्सर से इसको मैं येलो कर देता हूँ। ओके, इसको मैं चाहूँ तो कोई कलर देना चाहता हूँ तो सिंपल यहाँ मैं इसको ओके करूँगा और इमेज एडजस्ट और ग्रेडियंट मैप कर दूँगा। ओके, ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको भी मैं कोई कलर दे देता हूँ, यहाँ येलो करके और इसको इमेज एडजस्ट और ग्रेडियंट मैप कर देता हूँ। ये अच्छा नहीं लग रहा है, थोड़ा डार्क कलर का करता हूँ मैं, और ग्रेडियंट मैप। ओके, तो यहाँ दो फोटोज आप कोई भी लगा सकते हैं, फंक्शन की फ़ोटो आप लगा सकते हैं। यहाँ दो फोटो को ओपन कीजिए, कंट्रोल ए कंट्रोल एक्स और इसको बंद कर दीजिए और सिंपल यहाँ जाइए और कंट्रोल शिफ्ट वी दबाइए। मैजिक टूल से मैंने सेलेक्ट करके और कंट्रोल शिफ्ट वी दबाया था। ठीक है, इसी प्रकार इसको भी सेलेक्ट कीजिए और इसको सिलेक्ट कीजिए, मैजिक टूल से सेलेक्ट करके कंट्रोल शिफ्ट वी दबाकर इसको पेस्ट कर दीजिए। ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों आप बना सकते हैं बैकग्राउंड अपने। तो इसको मैं अब चाहूँ तो इसको बॉर्डर दे देता हूँ, इसको बॉर्डर देना है, इमेज एडजस्ट स्टॉक और ओके कर दीजिए। ओके, वाइट बॉर्डर लगाता हूँ इसके इमेज में, स्टॉक में, और यहाँ वाइट करके ओके कर देता हूँ। ये देखिए, ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों आप अपनी खुद की बैकग्राउंड डिज़ाइन कर सकते हैं और अच्छे तरीके से अपने प्रिंट बना सकते हैं। और दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा और अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही।